ओके तो नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA एंड देखो this is the power of your comments. तो कल मैंने एक वीडियो डाला था and I think more than 200 comments आए मेरे पास एंड इसकी वजह से आप लोग को मिलने वाला है एक डबल धमाका। जी हाँ, रेडी हो जाइए and listen to this. Yes, we are going to have two marathon sessions, एक एट्थ मई को एंड दूसरा नाइन्थ मई को। काफी सारे स्टूडेंट्स ने बोला सर केस स्टडी डाइजेस्ट के क्वेश्चंस है, कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करवा दो, कुछ चैप्टर वाइज रिवीजन करवा दो। मैं बोला एक मैराथन में ये सारा चीज नहीं हो पाएगा। So I am going to take two marathons, one on eighth of May and the other on ninth of May. तो अपने पास काफी टाइम रहेगा एंड सिस्टमेटिकली चीजें हो पाएगी। दोनों मैराथन का टाइमिंग मैं आपको बता दूं will be evening 7 PM. So कुछ स्टूडेंट्स बोलेंगे कि सर तो अब सैटरडे है, कल संडे है, सर ये दो दिन भी ले लो ना, सो that, uh, हम लोग को रिवीजन करने का टाइम मिलेगा। But let me tell you, आज भी मेरा मैराथन है, but that is for our नन्हे मुन्ने सीए इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स। तो सीए इंटर का कॉस्टिंग का एग्जाम है मंडे को, तो मेरा अभी सैटरडे संडे पूरा फोकस एंड डिवोशन उन लोगों के ऊपर है। सो, आज मेरा इवनिंग में मैराथन है सीए इंटर कॉस्टिंग के लिए। आपके कोई छोटे भाई बहन होगा तो आप उनको बोल सकते हैं एंड, uh, वही मंडे को कल उनके जो डाउट्स वाउट्स होंगे तो उसके लिए। So Monday, so Saturday Sunday inter के लिए, Monday evening 7 PM. So Monday को जब इंटर वालों का एग्जाम खत्म हो जाएगा two to five, six PM में उनका रिव्यू डाल दूंगा एंड then फिर बाद में वो लोग टेंशन फ्री, हम भी टेंशन फ्री। फिर आ जाएगा अपना SCMP का बारी। So Monday and Tuesday is what we are going to take. Tuesday मैं स्पेशली ले रहा हूं हमारे दोनों ग्रुप वाले स्टूडेंट्स के लिए। सो I hope ये बोथ ग्रुप वाले स्टूडेंट्स अटेंड करें। बॉस आप लोगों के लिए मैं ट्यूसडे को ले रहा हूं और मंडे को सो ऑब्वियसली, uh, दोनों में कंटेंट अलग-अलग होगा, बट मंडे को we will be doing case study digest, जिसका आपको सबसे ज्यादा डर है। एंड नवंबर 22 से इंस्टीट्यूट ने उसमें से काफी क्वेश्चंस पूछना स्टार्ट कर दिया है। So it is important, but I know as student कहीं ना कहीं ये इग्नोर हो जाता है, तो इसके लिए I thought कि चलो let's focus on this. Plus ICAI के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे वो मैं 8 मई को करवाने वाला हूँ। So it's going to be a very very important session and case study digest वाला मेजोरिटी जो आपका टेंशन है वो यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। एंड दूसरा 9th मई को चैप्टर वाइज रिवीजन जो अपन हर बार करते हैं that will be done for sure. और 8 मई को अपन डिस्कस कर ही लेंगे कि अपने को आगे कैसे प्रोसीड करना है, right. So see you all, आइएगा पूरी तादाद में। तब तक आप अपना पढ़ाई कर लो, जैसा जैसा अपना कल शेड्यूल का बात हुआ था तो वो शेड्यूल तो आपको वैसे ही फॉलो करना ही है। So I don't think so उसमें आप लोग को कोई भी चेंजेस करना है तो ये आप फॉलो करते जाओ। और अपने को तो इवनिंग 7 पीएम मिलना है तो कोई टेंशन नहीं है, तब तक तो आप आपका पूरा पढ़ाई करके ही रखोगे। And I am sure we will catch up very very soon. So ऐसा कुछ सिनारियो है, कैसा लगा ये thought process, do share it in the comments. And कुछ और भी चीजें हैं बताते रहिए, because अब की बार एग्जाम्पशन पार, इसके लिए मैं ये 2 दिन ले रहा हूं सो that इस बार कोई भी चीज छूट ना जाए और बाद में एग्जाम के बाद ये ना लगे अरे यार ये कर लिया होता तो या वैसा कर लिया होता तो, वो एक फीलिंग नहीं रहना चाहिए, राइट। चलो सो I am now clearly very focused to ensure कि बॉस ये बार अच्छा लाना है, क्लियर करवाना है सब लोग को इस सब्जेक्ट में, because I am sure group 2 में ये सब्जेक्ट क्लियर होता है तो ग्रुप 2 पूरा क्लियर होता है। सो प्लीज आप लोग भी वही डेडिकेशन, वही डिसिप्लिन से आना एंड उस हिसाब से ही करना। सो एट्थ मई को कर लेंगे तो नाइन्थ को भी आप लोगों को थोड़ा रिवाइज करने का टाइम मिल जाएगा। नाइन्थ वाली चीज़ है वो टेंथ को आप रिवाइज कर पाओगे, इलेवेंथ का मॉर्निंग का डे है। सो आई थिंक काफी चीजें सॉर्टेड रहेगी। बाकी और कुछ आपकी बात हो तो let me know. Take care, see you all Monday 7 PM. Thank you so much.